UP में जिस तरीके से कानून व्यवस्था को बनाए रखने के लिए बुलडोजर एक्शन हमने देखा था, वो इस मामले में भी हो सकता है। जो हमें प्रशासन के सूत्र बता रहे हैं कि इस पूरे प्रकरण पे बुलडोजर एक्शन हो सकता है और जो Sajid और Javed के घर है उसके ऊपर बुलडोजर चल सकता है। लेकिन Times Now नव भारत लगातार इन्वेस्टिगेशन को आगे बढ़ा रहा है। इस पूरे मामले में परत दर परत जो इन्वेस्टिगेशन है, जैसे जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं वैसे वैसे नया खुलासा हो रहा है। अभी एक्सक्लूसिव हम आपको एक और कड़ी से मिलाते हैं। सना हमारे साथ हैं, ये Sajid की पत्नी है जिसके बारे में Sajid ने कहा था कि वो उनके इलाज के लिए, उनकी प्रेगनेंसी के लिए पांच हजार रुपए लेने के लिए उनके घर पे जा रहा है। वो पत्नी देखिए हमारे सामने बिल्कुल मौजूद हैं, बिल्कुल फिट हैं, किसी तरह की कोई बीमारी नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। और इन्हीं सना का नाम लेकर Sajid जो है वो घर के अंदर गया था और इन्हीं की जो प्रेगनेंसी है, इनकी जो बीमारी है, उनको लेकर पांच हजार रुपए की डिमांड की थी। इन्हीं से हम बात करते हैं। सना, कोई बीमारी आपको, कोई परेशानी आपको?
ना कुछ नहीं, ना कोई परेशानी नहीं,
कोई परेशानी, कोई बीमारी नहीं। ये भी बताया जा रहा है कि आप मां बनने वाली हैं, ऐसा है?
ना।
तो आखिर Sajid कैसे बोल रहा था कि आपकी बीमारी का बहाना लेकर वो गया और पांच हजार रुपए मांगे?
हमें क्या पता।
आपको इस बारे में कोई जानकारी नहीं है।
नहीं ना।
कब बात हुई थी आपकी Sajid से?
आठ दिन पहले हुई, तब से हुई ना है। हम्म।
आठ दिन पहले आपने Sajid से बात की थी।
हाँ।
क्या बोला था उसने?
हाँ, आज के दिन हुई।
आज के दिन पिछले सप्ताह क्या बोला था Sajid ने उस वक्त?
हम्म हम्म। क्या बोला था, ऐसे पूछ लेते खैर सल्ला, खाना खा लिया, ठीक हो बस, अब कोई बात नहीं।
हम्म। उसके बाद कोई बातचीत नहीं।
ना कोई बात नहीं।
आप यहां अपने मायके में कब आई?
मैं क्या पंद्रह दिन हो गए।
पंद्रह दिन पहले आप Sajid के साथ घर पे थी।
हम्म।
कभी उस दौरान इन दोनों बच्चों का जिक्र आया हो या परिवार का जिक्र आया हो या संगीता ब्यूटी पार्लर का जिक्र आया हो, कुछ भी ऐसा?
ना कुछ ना कुछ ना ना कुछ ना ना।
कभी भी कुछ नहीं। पैसे को लेकर कोई तंगी वंगी? घर परिवार ठीक चल रहा था?
हाँ।
पैसे वो कमा रहा था Sajid?
हाँ, बालों की दुकान ही वहीं काम करते थे।
हम्म।
हम्म।
अपनी दुकान थी या किराए पे था?
अब किराए पे ही।
किराए पे।
हम्म।
और दोनों भाई काम करते थे, Sajid Javed या कोई और भी था?
जी दोनों जने करते थे और कोई नहीं करता।
और कोई नहीं करता था।
ना।
कोई आर्थिक तंगी, पैसे को लेकर कोई दिक्कत?
ना कुछ नहीं।
कोई दिक्कत नहीं।
ना।
कभी पैसे को लेकर कोई विवाद के बारे में Sajid ने बताया हो?
ना।
कभी कुछ नहीं बताया।
कुछ न बताया उनने।
कोई तंत्र विद्या या इस तरीके से कोई कुछ भी नहीं, कभी कुछ नहीं।
ना। कुछ नहीं कहा।
आपको कभी लगा कि आपके पति इस तरीके से किसी बच्चे को मार सकते हैं?
ना।
कभी नहीं।
ना।
Sajid का एनकाउंटर हो गया, आपको लगता है कि सही हुआ जैसा उसने किया?
क्या बताएं अब हम तुम्हें।
बिल्कुल आपको नहीं पता कुछ भी। देखिए, बिल्कुल इन्हीं की बात को लेकर, सना को लेकर लगातार Sajid जो है वो गुमराह करने की कोशिश कर रहा था, सना को बीच में ला रहा था, लेकिन सना तो यहाँ है अपने घर पे, पंद्रह दिन से अपनी माँ के घर पे है, बिल्कुल फिट एंड फाइन है, बिल्कुल अच्छी है, स्वस्थ है, एकदम खड़ी है और कह रही है कि इनको तो पता ही नहीं है कुछ। तो आखिर वो क्या कारण था कि बार बार Sajid जो है वो सना को इस पूरे मामले में घसीट रहा था? यानी कि ये तो बिल्कुल साफ है कि जो बात अपनी पत्नी को लेकर Sajid कह रहा था वो Times Now भारत के कैमरे पे एक्सपोज हो चुकी है कि इस किसी भी तरीके से सना बीमार नहीं है, ना ही सना मां बनने वाली है। यानी कि जो भी बात Sajid कह रहा था, जिन बातों को लेकर वो घर पे गया था, ये सारे बात तथ्यात्मक रूप से बिल्कुल गलत हैं, इनका वास्तविकता से कोई भी संबंध नहीं है। तो आखिर वो क्या कारण है, अब ये बहुत अहम हो गया है जानना। सना, कभी Javed के बारे में आपको कुछ पता हो या कोई बातचीत करने की कोशिश की गई हो Javed से?
ना कभी ना।
कभी नहीं। अच्छा, आप जब घर में रहती थी तो Javed आता था जाता था, उसका व्यवहार कैसा था Javed का?
जैसे रहते थे वैसे भैया भैया अपने दोनों जने रहते थे सलाह से, कोई बात नहीं थी।
हम्म। कोई दोनों भाई में लड़ाई वगैरह कुछ भी नहीं?
ना कुछ ना।
कभी दोनों भाई ने कोशिश की हो आगे काम को बढ़ाने की या पैसे को लेन देन के बातचीत की?
ना कुछ ना।
कुछ भी नहीं।
ना।
कभी आपको ऐसा लगा हो कि इनके मन में कुछ गलत चल रहा है या मारपीट करने की?
ना हमें कभी कुछ नहीं लगा।
कभी कुछ नहीं।
ना।
घर में इनका नेचर कैसा था आपके प्रति, मतलब मारते थे पीटते थे या कभी एकदम ठीक थे?
ना कुछ ना। ना मारते कुछ नहीं करते थे, सलाह से रहते थे।
हम्म। हम्म।
हम्म।
और काम क्या करते थे ये कुल मिलाकर?
जे बालन को काम करते नाई वाला।
बस नाई का, और, और कोई काम नहीं करते थे।
हाँ, और कोई काम नहीं करते थे ना।
और इनकी दोस्ती किन लोगों के साथ में थी?
जी हमें क्या पता अब इनकी।
हम्म।
हम्म।
और कोई बातचीत जो आप बता सके हमें?
ना कोई बात नहीं थी ना।
और कोई बात नहीं थी। कितने साल पहले आपकी शादी हुई थी?
चार साल हो गए मैं शादी को पची लग गई।
चार साल पहले हुई थी आपकी शादी।
हम्म।
चार साल आपकी शादी को हो गए हैं। कोई ऐसे रिश्तेदार हैं बदायूं में आसपास में जो Sajid और Javed के रिश्तेदार हो, जहां वो जा सकते हो? कितने रिश्तेदार टोटल हैं?
ना कोई नहीं।
कोई नहीं। बदायूं में उनके परिवार के और कौन लोग रहते हैं?
कहाँ रोते हैं वही सब रहते हैं जो वहीं बात वहीं रहते हैं सब जन।
और कोई नहीं रहता?
हम्म।
मतलब, Javed के चाचा ताऊ कोई आसपास?
एक चचा रहता खाली छोटे बारे, और कोई नहीं रहता है।
और कोई नहीं है। Javed की बुआ या कोई और, और भी?
ना कोई नहीं रहता ना।
कोई भी नहीं। और कहीं जो ऐसा जगह जहां Javed जाता हो या जा सकता हो या Sajid जाता था पहले?
कहूँ नहीं जाते वो ना।
कहीं नहीं, घर पे रहता था।
हाँ।
और कभी भी आपसे ऊंची आवाज में बातचीत की हो या कुछ भी?
ना कभी ना।
कभी नहीं, बिल्कुल नहीं।
ना।
देखिए, ये सना है, उनकी पत्नी है और ये बता रही हैं कि भाई वो तो जाता नहीं था, बातचीत नहीं होती थी, परिवार एक साथ रहता था, शादी के चार साल हो गए थे। फिर आखिर वो क्या वजह थी, आखिर वो क्या कारण था कि Sajid ने इस तरीके से ये कदम उठाया? ये बड़ा सवाल है और Javed को ही इस बात का जवाब देना है। ये पांचों थ्योरी ऐसे हैं जो, जो एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड हैं, क्योंकि देखिए जब हमने बच्चों से बातचीत की थी, जो बच्चा आ, उस पूरे वारदात में बच गया था, जो जान बचा के भागा था, उनकी दादी से बात की थी, उसमें यह पता चला कि जो छत है, छत के ऊपर चाय मंगवाई थी Sajid ने और उसके अलावा वहां शराब की बोतल भी मिली थी। सना से ही पूछा, सना क्या Sajid या Javed में से कोई शराब पीता था? दोनों में से?
ना कोई ना पीता था।
दोनों में से कोई शराब नहीं पीता था?
ना कोई ना पीता।
कभी भी आपने देखा उनको शराब पीते या कोई नशा करते हुए?
ना कभी ना कुछ ना।
कोई नशा नहीं करते थे, किसी तरह का कोई नशा नहीं?
ना। ना।
गुटखा खाते थे?
हाँ।
गुटखा के अलावा और कोई नशा नहीं?
ना कोई।
मतलब आप घर पे जब आते थे कभी उन्होंने अपने दोस्तों के साथ जिक्र किया हो कि अभी किसी के साथ वो शराब पी रहे हो या किसी तरह के बात?
ना कुछ ना खाते।
कभी नहीं।
ना।
देखिए बड़ी बात है, क्योंकि जिस तरीके के आरोप लग रहे थे, जो परिवार वालों ने आरोप लगाए हैं वहां से कि छत के ऊपर शराब की बोतल मिली थी, तो सना तो बता रही है जो उनकी पत्नी है कि आज तक उन्होंने कभी शराब नहीं पी, सिर्फ गुटखा खाते थे। तो आखिर Sajid उस दिन यानी कि कल शराब लेकर छत पे क्या करने गया था? दूसरा थ्योरी जो पांच हजार रुपए को लेकर बार बार जो परिवार बता रहा है कि अपनी पत्नी की बीमारी को लेकर, प्रेगनेंसी को लेकर जो है वो पैसे मांगने पहुंचा था, तो पत्नी तो फिट एंड फाइन हमारे सामने खड़ी है, तो आखिर वो पहुंचा क्यों? पहला सवाल ये, और दूसरा कि पांच हजार रुपए उसने मांगे क्यों? तीसरा सवाल ये जो थ्योरी निकल के सामने आ रही है कि क्या इसके अंदर किसी तंत्र विद्या या कोई और चीज जो है वो इन्वॉल्व है, इससे पुलिस अभी नकार नहीं रही है। पुलिस कह रही है कि उनकी जांच जारी है और जब तक Javed नहीं मिलता है तब तक जो है उस थ्योरी के ऊपर पूरे तरीके से नकार पाना मुश्किल है। हालांकि सना कह रही है कि ऐसा कुछ भी नहीं था, कभी उन्होंने सुना नहीं इसके बारे में, ना ही उनको किसी ने इस बारे में बताया है, लेकिन आठ दिनों से उनकी फोन पे बात भी नहीं हुई थी, पंद्रह दिन से ये घर हैं, तो क्या इन पंद्रह दिनों के दरमियान Sajid ने कुछ ऐसा प्लान किया जब सना यहां पे थी या कुछ इस तरीके से हुआ? ये जो है ये काफी मुमकिन जो है पूरी बात होती है। तो ऐसे में जब तक Javed नहीं मिलता है तब तक जो जांच है वो घूमती हुई नजर आएगी, और जब Javed मिलेगा, जब Javed से पूछताछ होगी, उसके बाद ही इस पूरे मामले की जो परतें हैं वो खुलती हुई नजर आएंगी। सना, कोई आ, आपके और Sajid के कोई बच्चे भी हैं अभी?
ना बच्चे नहीं हैं।
एक भी नहीं।
ना।
For more of such videos, do like, share and subscribe to ET Now Swadesh.